नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि टीसारट टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, टीसारट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और टीसारट टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि टीसारट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, टीसारट एक ब्रैंड नेम है, टीसारट टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन टेलमी सार्टन होता है, टीसारट टैबलेट 20MG, 40MG व असीMG की स्ट करने के लिए टीसारट टैबलेट का उप्योग किया जाता है, टीसारट टैबलेट ब्लड प्रेशर को कम करती है, और दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने के जोखिम को कम करती है, क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ह से किड्मी फेलि दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आंखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है। और आंखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्त का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में टीसार्ट टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में टीसार्ट टैबलेट की वजह से कुछ साइ इफेक्ट्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्ध होना, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, दस्त होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, बलड प्रेशर का ज्यादा कम होना, कमर में दर्ध होना, उदास महसूस करना, नीन आने में परेशानी होना, दिल की धरकन का कम होना अब हम डिसकस करेंगे कि टीसारट टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। अब हम डिसकस करेंगे कि टीसारट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। टीसारट टैबलेट के साथ दर्द कम करने की दवाईया जैसे एसिकलोफनेक, डाइकलोफनेक या आईबूप्रोफेन आदी दवाओं का सेवन टीसारट टैबलेट के साथ नहीं करना चाहिए। क्योंकि टीसारट टैबलेट के साथ इन दवाओं को लेने से टीसारट टैबलेट की प्रभावशीलता कम हो सकती है और इसके अलावा किडनी डैमेज होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। लिवर या किडनी की कोई बीमारी होने पर टीसारट टैबलेट को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है। इसलिए लिवर या किडनी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में लिवर और किडनी की कार्य प्रणाली को मौनिटर करते रहना चाहिए। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको टीसारट टैबलेट के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए। स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए टीसारट टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका टीसारट टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।